हेलो एवरीवन, सभी को जय हिंद। दोस्तों, आप लोगों को reliance gcs की जीडी के लिए मेल आ चुका है। जिन कैंडिडेट्स को मेल आ चुका है उन लोगों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। और जिन कैंडिडेट्स को जीडी का मेल नहीं आया है, आप लोगों ने एग्ज़ाम अच्छे से दिया था फिर भी आप लोगों को मेल नहीं आया है, तो आप लोगों को डिसअपॉइंट नहीं होना है। आप लोगों को फिर से इसका रिक्रूटमेंट आएगा तो मैं इसी चैनल के माध्यम से बता दूंगा, या फिर जो NCC special entry scheme होते हैं उसके बारे में भी आप लोगों को मैं इस चैनल के माध्यम से अवेयर कराते रहता हूँ। न सिर्फ reliance gcs, इवन आपका जो रिक्रूटमेंट होता है इंडिगो एयरलाइंस का, उसमें भी NCC कैडेट्स को इनवाइट किया जाता है। और भी जितने कंपनीज़ हैं उसमें NCC कैडेट्स को पहले प्रेफरेंस या बोनस मार्क्स दिया जाता है। उन सब का डिटेल आप लोगों को मैं इसी चैनल के माध्यम से बताते रहूँगा, तो आप लोगों को डिसअपॉइंट नहीं होना है, आप लोगों को कंटिन्यूली चैनल पे बने रहना है। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो आप लोगों को जीडी के दौरान लेके जाना है group discussion के दौरान, और आप लोगों का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो आप लोग पूछ रहे थे उसका कलेक्शन मैं आप लोगों के लिए सामने लेके आया हूँ। आप लोग इससे पढ़ोगे, इसके अलावा भी आप लोग एडिशनल चीज़ें अपने से रीड और अपने से प्रिपेयर होके ही जाएंगे जीडी के लिए। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स। तो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स में आप लोगों को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, इसका लिस्ट आप लोगों को अपने ईमेल आईडी में भी देखने को मिल जाता है। जैसे कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, जिसमें आप लोगों का मार्कशीट होगा और सर्टिफिकेट। ध्यान रखो कि काफ़ी जो बोर्ड्स हैं उनका मार्कशीट अलग होता है और पासिंग सर्टिफिकेट अलग होता है। आप लोगों को बोला गया है कि आप लोग अपना मार्कशीट भी लेके आएंगे और पासिंग सर्टिफिकेट भी। उसके बाद आप लोगों को अपना आधार कार्ड रख लेना है, ओरिजिनल प्लस फोटोकॉपीज़। उसके बाद आप लोगों को अपना पैन कार्ड रख लेना है। उसके बाद स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, ध्यान रखोगे आप लोगों ने स्कूल लेवल या कॉलेज लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल या अपना स्टेट लेवल या नेशनल लेवल कोई भी स्पोर्ट खेले हैं तो उसका सर्टिफिकेट आप लोग ज़रूर रखना। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका NCC सर्टिफिकेट। तो आप लोगों को भूलना नहीं है कि आप लोग NCC का सर्टिफिकेट रखोगे, आपके पास NCC का ए सर्टिफिकेट है उसको भी रखोगे, बी सर्टिफिकेट है तब भी रखोगे, सी सर्टिफिकेट है उसको भी रखोगे। सबसे इंपॉर्टेंट है आपका सी सर्टिफिकेट। इसके अलावा NCC में रहते हुए आप लोगों ने कोई स्पेशल कैंप किए हैं, जैसे कि टीएससी कैंप या आरडीसी कैंप या जितने भी बड़े कैंप्स हैं, वाईईपी, इस प्रकार के अगर आप लोगों ने कैंप किए हैं उसका सर्टिफिकेट आप लोग ज़रूर रखना। उसके बाद पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो यहाँ पे आप लोगों को दो से चार रख लेना है रिसेंट का। उसके बाद बात करते हैं आपका बैंक डिटेल्स। तो आप लोगों को पता होगा, आपके ईमेल में भी बताया गया है कि आपका जो आने और जाने का खर्चा है उसका ट्रैवलिंग allowance दिया जाएगा। इसलिए आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप लोग अपना बैंक डिटेल अच्छे से रखोगे। और कोई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो वर्क एक्सपीरियंसड होंगे, उन लोगों को अपना वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेके जाना है। ये सभी के लिए एप्लीकेबल नहीं है, ध्यान रखना। बाकी चीज़ें आप लोगों के लिए मैंडेटरी हैं जो आप लोगों को लेके ही जाना है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद बात करते हैं group discussion के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे। उससे पहले थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा आइटम्स टू बी ब्रॉट, कौन कौन से आइटम आप लोगों को लेके जाना रहता है, ये आप लोगों के माइंड में आ चुका होगा। तो आप लोगों को फॉर्मल ड्रेस कैरी कर लेना है, क्योंकि आप लोगों का जो प्रोसेस है वो तो जनरली आपके फॉर्मल ड्रेस में ही कंडक्ट होते हैं। अलावा और भी जो चीज़ें आप लोगों को लगता है कि इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके एसएसबी इंटरव्यू के ड्यूरिंग में या फिर उससे पहले आपके प्रिपरेशन के ड्यूरिंग में, तो आप लोग ज़रूर कैरी करे होंगे। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स आप लोगों को रीड करने हैं। इसमें सबसे पहला टॉपिक मैंने यहाँ पे ऐड किया है case studies, business scenario, problem solving and decision making. तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए बन जाता है क्योंकि आप लोगों का एक एसएसबी इंटरव्यू में एक होता है टॉपिक, उसमें भी कि group discussion आप लोगों से कराया जाता है। उसमें एक होता है एसआरटी टेस्ट, जिसको हम लोग सिचुअन, सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट बोलते हैं। कोई भी एक सिचुएशन दिया जाता है, उसको आप लोग कैसे रिएक्ट करते हो, उसको कैसे आप लोग उसका सॉल्व निकालते हो, ठीक है, डिसीजन लेते हो, उसमें क्विक डिसीजन कैसे लेते हो, उसी से रिलेट करते हुए ये टॉपिक आप लोगों को बन जाता है सबसे इंपॉर्टेंट केस स्टडी, जिसमें आप लोगों का problem solving and decision making, इस प्रकार के जो टैलेंट्स हैं उसको परखा जाएगा। इंपॉर्टेंट दूसरा टॉपिक यहाँ पे बात करते हैं बिहेवियरल क्वेश्चंस, टीम वर्क, आपके अंदर टीम वर्क कैसा है, लीडरशिप, ये आप लोगों के हैंडबुक से पिकअप किया गया टॉपिक है। जैसे कि लीडरशिप आप लोगों ने पढ़े थे, नेतृत्वकर्ता, इस प्रकार के टॉपिक हिंदीज में हम लोगों ने पढ़े थे। उसके बाद आपका communication and problem solving skill, कोई भी एक प्रॉब्लम आप लोगों को दे दिया जाता है as a leader, as a leader आप लोगों को एक प्रॉब्लम दिया जाता है तो आप अपने टीम वर्क को कैसे उसमें काम कराओगे, कैसे आप उस प्रॉब्लम को लीड करोगे और कैसे उसका सॉल्यूशन निकालोगे, इन सब चीज़ों को देखते हुए ये टॉपिक आप लोगों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है इनोवेशन, न्यू आइडियाज़। आपके पास कौन-कौन से नए आइडियाज़ हैं ये उन लोग जानना चाह सकते हैं आपसे। इंटरप्रेन्योरशिप, ये भी आप लोगों का परखा जा सकता है। एंड क्रिएटिव थिंकिंग, आप लोग किस प्रकार से चीज़ों को सोचते हो, यही सब चीज़ आप लोगों के group discussion में आपसे यही सब चीज़ें आपके माइंड से उन लोग आउटकम क्या निकलता है ये सब चीज़ देखना चाहते हैं। ऐसा इस प्रकार से आप लोगों को पहले प्रिपरेशन कर लेना है। उसके बाद जो आता है अगला टॉपिक ये है करंट अफेयर। करंट अफेयर में न्यूज़ अभी जो रिसेंट में जो ट्रेंड्स में होंगे या फिर रिसेंट्स में जो इवेंट्स हुए हैं, इन सबको आप लोगों को कवर करना है। जैसे कि इवेंट्स में आप लोगों का अभी जो ओलंपिक हो रहा था उससे रिलेटेड आप लोगों को पढ़ के जाना है, कोई टॉपिक दे देंगे, या फिर अभी रिसेंट में जो चीज़ ट्रेंड्स में होंगे उसको आप लोगों को अच्छे से एक बार देख लेना है। तो अब तक के जितने भी मैंने टॉपिक्स बताए हैं ये सिर्फ ना आपके जीसीएस में बल्कि कहीं भी group discussion होता है आपका, जैसे कि एसएसबी इंटरव्यू सबसे इंपॉर्टेंट मैं बार बार ये बोल रहा हूँ क्योंकि उसमें लंबा प्रोसीजर होता है और उसी में इन सब टॉपिक्स को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो टॉपिक्स थे वो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। उसके बाद जैसे कि हम लोग जीसीएस के लिए जा रहे हैं तो जीसीएस से रिलेटेड मतलब reliance इंडस्ट्री से रिलेटेड आप लोगों से क्वेश्चंस आप लोगों को टॉपिक दिया जा सकता है, जैसे कि बिजनेस में reliance इंडस्ट्री स्ट्रेटजीज़, उनका स्ट्रेटजीज़ क्या है, कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन हैं और market trends and industry news, इसके बारे में आप लोग क्या-क्या जानते हो, इस प्रकार से पूछा जा सकता है। जैसे कि आपका इंडिगो एयरलाइंस में आप लोग जब इंटरव्यू दिलाने जाते हो तो इंडिगो के बारे में आप लोगों से पूछा जाता है, उसका स्थापना कब हुआ था, थोड़ा सा उसके बारे में आप लोगों को पढ़ के जाना रहता है। उसी प्रकार से आप लोग reliance इंडस्ट्री में जा रहे हो वर्क करने के लिए, जॉब करने के लिए, तो उसके बारे में आप लोगों को ये सब चीज़ें अच्छे से एक बार रीड कर लेना है। उसके बाद टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी रिलेटेड आप लोगों से क्वेश्चंस या आप लोगों को इससे रिलेटेड टॉपिक्स दिए जा सकते हैं, जैसे कि एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे आप लोगों को विचार जान सकते हैं। उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे आप लोगों को प्रिपरेशन करना है, जैसे कि आप लोग एयर इंडिगो के लिए जाते हो तो उससे रिलेटेड टॉपिक्स पढ़ते हो, एसएसबी में जाते हो तो डिफेंस से रिलेटेड टॉपिक्स पढ़ते हो। तो यहाँ पे आप लोग जा रहे हो reliance के लिए तो आप लोगों को इंडस्ट्री स्पेसिफिक टॉपिक्स कंप्लीट इसके बारे में पढ़ के जाना है, जैसे कि telecommunication, retail, energy and other sector related to Reliance, Reliance related जितने भी चीज़ें हैं उन लोगों को आप लोगों को एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद यहाँ पे अगला टॉपिक की बात करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है ग्लोबल इशूज़। इसके अंदर में आप लोग पढ़ सकते हो जैसे कि क्लाइमेट चेंज और economic trends and social responsibilities. तो इस प्रकार के जो टॉपिक्स है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके जीडी के लिए, group discussion के लिए। उसके बाद कुछ और टॉपिक्स देखते हैं, जैसे कि उसके बाद मैंने एक दो टॉपिक उठाया है आपके हैंडबुक के से जो यहाँ पे है, आप लोगों ने पढ़े भी होंगे, जैसे कि लीडरशिप, नेता और नेतृत्व में अंतर, इस प्रकार से आप लोगों को डिबेट करने के लिए या फिर गुरु आपस में डिस्कशन करने के लिए बोला जा सकता है, या फिर लीडरशिप स्टाइल के बारे में और इससे रिलेटेड विज़न में। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो टॉपिक है ये सबसे इम्पोर्टेंट है, जैसे कि टीम वर्क। आप लोग एक टीम वर्क कैसे कर सकते हो, एक पूरा टीम कैसे आउटकम दे सकते हो किसी इंडस्ट्री को या किसी, आ, किसी पर्सन को, कैसे आप लोग अपना टीम वर्क करके अच्छा बेनिफिट दे सकते हो या फिर अच्छा आउटकम दे सकते हो। उसके बाद कोलैबोरेशन, ये हो गया टीम बिल्डिंग, कैसे आप लोग अपना समूह बिल्ड कर सकते हो इस प्रकार से। और उसके बाद कम्युनिकेशन एंड इंटरपर्सनल स्किल्स, आपके अंदर कौन-कौन सी स्किल्स हैं इस पे भी उन लोग डिस्कशन करवा सकते हैं। और जितने भी मैंने टॉपिक्स बताए ये तो हैं ही, इसके अलावा आप लोगों को जो लगता है जो एडिशनल अभी है पढ़ने लायक वो आप लोग पढ़ोगे। यही टॉपिक्स आएंगे ये तो ज़रूरी है ही नहीं, क्योंकि group discussion में कोई भी टॉपिक आप लोगों को दे दिया जाता है तो आप लोग अपने से पूरा प्रिपेयर होके वहाँ जाओगे। उम्मीद करता हूँ ये video आप लोगों के लिए थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव रहा, तो प्लीज़ video को लाइक कर लोगे, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करोगे और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लोगे। मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। जय हिंद।